देश का प्रमुक सहर हरू संपूर्ण रुपमा जलमल्ल भय योध्यो निरंतर विद्धूत आपूर्थी परिक्षण को सुरुआ परिक्षण सफल भय संगई क्रमिक रुपमा अन्य सहर गर्दै 2075 बाट शिंगो बुलु लोडशडिंग मुक्त घोशन भय यो इकाद इसको कथा जस्तो लाग्षा तर यो वास्तवित्ता हम्रे देश को हो देरे पुरानो बनिवईना आठ वर्षा पुरानो तर योकुने समतकार थियेना योता सरकार को बर्षण देखीको निरंतर को कार्ये योजना नेपाल विद्धोत प्राधिकरण का जलसक्तिको द्रीड इच्छा सक्ति नागरिको आकांच्या र विश्वास को एक मुस्टर प्रतिफल थियो उत्पादन प्रशारन र वितरर संजाल को वैज्यानिक मुशल र तक्ष्य प्रयोग मार्वत मागर आपुर्तिको बेवस्थापन तथा आम उपभुत्ता को साथ्र सहयोग ले योज सफलता प्राम्त भाय को थियो वर्श द्रीहत्जार प्रिहत्तर नेपाल को जलुविद्धोत विकास को यस्तो पुसे ढूंगा हो जस्पन्दा अगी सेवा प्रवाह मा अध्यारू गर आर्थिक ग्रूप मा घाठा को यूग थियो सार्वोजनिक सस्थान राष्ट्र का बोज भईनन राष्ट्रिय सम्रित्ति का संबहा कुन सक्षन बनने द्रिष्टान तर नेपाल विद्धोत प्राधिकरणले एही बिन्दू बात तिये पसारू तेही कोसे ढूंगा गरी परी विद्धोत पुगे का ठाउमा मात्र लोडचडिंको प्रस्ट अथियो तर करीब 42 प्रतिशक परिवार मातर विद्धोत सेवा ने पुगे गो थिये न इए बस्तिले विजुलिको उज्यालोको बेग्र प्रतिक्षा गरी रहे का ठिये जल्श्रोत को धनी देशको यो अवस्था आपईमा विरुद्धावास पुर्ण अथियो तर यो बीज मां उनान से प्रतिशक परिवार मां विद्धोत को पुझालोको पुगे गोशा अवचित्टै सत प्रतिशक परिवार मां विद्धोत सेवा पुगने पुझाला दिन पनी आउदेशन विगत मां विदूत जवा मांग गर्दे उपभगता हरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूर अर्व तेज करोड योनित भुगे गशा प्रतिविक्ति उर्जाखवपत एक से एक सिस योनिक बाट बढेर चार से योनित भुगे गशा आप बर्शहगी 29 लाग 70 हजार रहेका विदूत को ग्रहाग संख्या हाल सामुदाईक सहिक 29 लाग 25 हजार दुगे गशा घर घर वस्ती वस्ती मा बत्ती पाल्वा मात्र होईना उद्योग वेवसाई रकल कारखानामा विदूत पुर्यार डेसलाईने सम्रिद्ध बनावने अभियानमा पने सपलता प्राप्त भाय कशा पुर्या विद्धूती करणगरन निके ठुलू बिहनत गरिये गशा सुकुमबासी तथा बिपन्न बर्ग समुदाईका विकत वस्ती मा पुर्या विद्धूती करणगरन अनेक चुनावती थीए तेसले कईयों समुदाई अध्यारों में थीए सर्वसाधारण को जीवन लाई सहस बनाउन सुकुमबासी वस्ती तथा जेपान मुशहर लगायत का बिपन्न बर्ग का घर परिवार मा विद्धूत चेवामा पहुच विस्तारगरन निसुक मीटर उपलवध गराईके गशा गाउन वस्ती को विद्धूती करण मात्र होईन इस्थानिय निकाय हरुसंग को साजेदारी मा स्मार्ट चड़क पत्ती विस्तार करी सहर उज्यालू बनाउने कारियमा समेथ प्राथिकरणली ठूलू लगानी गरेको सा इता देशमा पर्याप्त निरंतर विद्धूत आपुर्ती होदा विद्धूतीय सवारी साधन को प्रयूग पनी बढ़े कुछ भानसामा खाना पकाउन विद्धूतीय चूलू पल्न थाले का सर्म जस्लिगर्दा पेट्रूलियम पदार्थको खपक घडदा कारवन पुच्चरजन खटावन यूगदान पुगे कुछ विद्धूत हपप वढ़ावन विद्धूतीय सवारी साधन लाई प्रवर्दन तथा प्रोच्चाहन गर्न प्राधिकरण ले आफ़े 62 वटा चार्जिंग स्टेशन निर्माड गरी संचालन मा ल्यायको सा नीजी छेत्रबात निर्माड गरिये का चार से भन्दा बड़ी चार्जिंग स्टेशन संचालन मा सन प्राधिकरन ले विद्धूत उत्पादन प्रशारन र वितरन को गुरु योजना बनाई प्रभावकारी कारियानोयन गरी रहे कुछ अब नधी नधी बाठ विद्धूत उत्पादन गरने र नेपाल का गाउं गाउं सहर सहर मा पुर्याउने मात्र होईना उत्पादिक विजुली छिमेक मां बिक्री गरी विदेशी मुद्रा आर्जन गरना सुरू भई सके गोशा नेपाल ने भारत को प्रतिस्पर्दी बजार मां भाग लिये रह विदूत आयात निर्यात करी रहे गोशा नेपाल वर्षा याम मां दैनिक 700 मेगावार फंदा बड़ी विदूत निर्यात करने अवस्थामा पुगे गोशा तर सुखा याम मा नदी मा पानी को बहाव घटी देश हित्रका नदी प्रवाही जलो विदूत ग्रिया हरुबाच विदूत उपादन घटने होदा वर्दे गय को माग धानन गार सा तेसेले गत आरथिक बरसमा भारत बाच एक अरव 90 करोड यूनिट अर्था सोर अरव 93 करोड रुपईया को विद्धूत आयात करिये पसा तरह एही अवधी मा एक अर्व 95 करोड यूनित विद्धूत भारत तर्प निर्याद गरी सत्र अर्व 6 करोड रुपईया आमदानी भायकशा ये सरी गत आर्थिक बर्ष मा आयाद भंदा 13 करोड रुपईया को बड़ी विद्धूत निर्याद भायकशा जस्त्रेगर दा आर्थिक बर्ष 2018-81 भाट खुद विद्धूत आयाद कर्था भाट निपाल खुद विद्धूत निर्याद कर्था बने रुपईया इतिहास बनावना सपल भायकशा विद्धूत निर्याद विद्धूतिय सवारी साधन को प्रयोग रखाना पकावना विद्धूतिय उपकरण को प्रयोग बाट विद्धेशी मुद्रा आर्जन मात्र भायकशाईना पेट्रूलियम पदार्थको आयाद घड़्दा निपाल भारत बिजको ब्यापार विदेशी बुद्राको संचीती बढ़ाउन योगदान पुगे गोशा उता नेपालको सोच्छ हरीद पुर्जा छिट्टई वंगलादेश पनी निर्या अथो दैशा इसका लागी आवश्चे ग्रिहकारिय पुरागरी नेपाल भारत्र वंगलादेश का निकाय हरुपीज तेई पक्षिय समझोता होने चरण मा पुगे गोशा खुद विद्धूत आयाप कर्था बाप्च निर्याप कर्था को यात्रा मा अगाडी बढ़ेखो प्राधी करणले आपनों वित्य अवस्था मा उल्ले खनीय सुधा अर्गरेको सा आर्थिक वर्ष द्याचार बहत्तर त्रिहत्तर मा एकई वर्ष आज अर्व पच्चास करोर रुपैया खुद नुक्षानी मा रहेको प्राधी करणले तेश्यता बने ती दिन फर्खेर हेरनू परेको साईना आर्थिक वर्ष द्याचार बहत्तर त्रिहत्तर चोरहत्तर मा एक अर्व पच्चास करोर रुपैया खुद नाफा कमाऊ दे प्राधी करणले शुरू गरेको आपनो गउरभ मय नाफा को इतिहास गत आर्धिक वर्ष अमा तेरा अर्व एक्टिस करोर रुपैया फुगे नाफा मा पुगे गोशा प्राधिकरन को आमदानी एक खर्व सोर अर्व रुपईया बाठ उकालो लागे गोशा प्राधिकरन को कूल संपती आठ बर्ष अगी दुई खर्व 11 अर्व रुपईया रहेको मा आल छो खर्व 32 अर्व रुपईया पुगे गोशा प्राधिकरन ल अज बढ़ोत्तरी हुने देखिये को सा देश भरी रहेको जग्गाहर को यकीन गरी करीब 42,000 रुपनी जग्गा को परिचान भाय को सा बने कत बर्स मात्र काटफांडो उपत्यका भित्रको करीब 72 रुपनी बारा आना जग्गा को बुर्जा प्राप्त भाय को सा लगानी गर्दया आएको माँ विगत आथ पर्चमा मात्र करीब एक खर्ब रुपन्या पुझीगत लगानी गर्न प्राधी करण सक्षम हाएको सा साथ ही विगत आथ पर्चमा प्राधी करण ले आपना शाहाईक्र संबध्ध कमपनी हरुमा सपन्न अर्व 68 करोर रुपया वंदा बड़ी लगानी गरेको छा येस बात प्रस्ट छा सम्भिधानिक निकाए महा लेखा परिक्षक को कार्या लएको अंतीम लेखा परिक्षर बात देखेगो प्राधी करण को नापा कुने कागजी है न ये तर आंतरिक रुपमा लगानी का लागी ये उठा दरो श्रो थो आठ वर्ष अगाणी प्राधी करणले सरकार लाई रेड को ब्याज समे तिर्न न सकी आठिक वर्ष देहजार बहत्तर थिहत्तर सम्मा तिर्नु पर्ने ब्याज करीर 44 अर्वा कुगी सके गुथियो तर देशपची अरेग पर्ष रीड को ब्याज, सावा, रोयल्टी तथा कर निरंतर तिर्दय आये कोशा पहिले को 44 अर्वा ब्याज लाई समे घटायर करीब 29 अर्वा मा सिमित गरे कोशा देगत आठ भर्ष मा प्राधी करणले सरकार लाई करीब 80 अर्वा भुग्तानी गरी सके गुषा यस बाठ प्रस्ट होंच प्राधी करणले पुर्वाधार मा लगानी मात्र बढ़ाय कोशाईना सरकार को पोश मा पनी उल्लेख्य योगदान पुर्यावना शफाल भाई गशाई यस अवधिमा विद्रोत को महसूल तीन पटक करीब 25 प्रतिशत घटाय ये पनी नाभामा प्रेद्दी ने भाई रहाई गशाई प्राधिकरण का करीब 25 लाख ग्रहाक मत्धे करीब 22 लाख ग्रहाक लाई निवनतम सुलक तीस रुपईया मात्र कायम गरी उर्जा निशुलक गरिये पशाई एस दई स्विचाई का लागी प्रति युनिट 2 रुपईया मार विद्धुत उपलब्ध सहभने लिप्टिंग खाने पानी मार दिमांड सुलक नलागने र इनर्जी सुलका मार सहुलियत को व्यवस्था करिये पशाई विद्धुतिये सवारी साधनलाई प्रोच्चाहान गरना चार्जिंग स्ट्रेशन मा सहुलियत पूर्ण महशुल दर कायम गरिये कोछा येसरी प्राधिकरण ले नाफा कमाऊन माथ्र हुईना आपनो सामाजिक दाइत्वलाई पने उट्टिकई जिम्मेवारी का साथ पुरा गरी रहाएको छा इक रा नेपाल ले करेको credit rating मा प्राध्यकरण ले निरंतर double A plus rating पाई रहे गोशा ये सबाट प्राध्यकरण आपनो वि तीय तथा आर्थिक दाइट्व का संगो पहन गर्न सकने छमधामा देख्षा इसरी प्राधीकरण ले कमाय को नाफा ग्राफ मा जेखी ने कोरा अंक मात्र होई न युत विद्धु विकास का पुर्वाधार निर्माद र सेवा विस्तार मा लगानी हुने भर पर्दो श्रोग पनी बने गोशा जसले भविश्य को धप नाफालाई पनी सुनिश्चीप कर आपनों मुजी को ततकाल का लागी दस प्रतिशत सियर आम सर्व साधारन लाई डिसकासन करी संकलन गरिये को रकम ठुला जलुविद्धु आयुजनाहर मा लगानी करने दिशा मा प्राधीकरण अगी बढ़ी सके को सा विद्धु प्रशारन तथा वितरन तर्पका बुर् सम्रशना विस्तार तथा सुध्रीडी करण मा ठुलू लगानी परिचालन गरिये को सा इस्थानियेको अवरूद जग्गा अधिक्रहण बंच्छेत्रकु जग्गा प्रयूग तथा रूग कटार्ण सुईक्रितिकु प्रक्रियागत जंजर सड़कपनी नभायका अवगल ग्रुप मा अत्तेंतई जोखी म्यूगतर कठीन छेत्रमा काम गर्न निर्मार सामागरी मांचे खट्चड र हेलिकोप्तर बाच धुवानी गर्नु पर्ने जस्तार चुनवती पूर्ण अवस्थालाई पार्ण लगाउं दई प्रशारन लाइन निर्मार मां बुल्यक्य प 20 केवी बाच चल्न ठाले तसार बोसी तामाकोसी तथार काली गंड की करेडूर मर्शांटी काठ्मांडों त्रीशुली काठ्मांडों र विभिन्न कारणले जीन पनेकोर हेचोडा धरतकूर पर्दघाट 22-20 केवी प्रशारन लाइन निर्मार संपन्न भाय गासन हेचोडा धलकेवर इनरुवा 4-100 केवी प्रशारन लाइन अंतरगप धलकेवर इनरुवा खंड निर्मार संपन्न गरी संचालन मा लेएकोसा कावेली करीडोर, सोलु करीडोर, चमेलिया करीडोर लगायत का धेरे 1-32 केवी प्रशारन लाइन निर्माड संपन्न गरी संचावर नासन खिम्ती बारवी से काफवांडों 4 से केवी, मर्शान्दी करीडोर 22 केवी रचिली में घ्रिशुली 22 केवी प्रशारन लाइन हरको निर्माड अंतीन चरण माशन इबाहे 1-32 केवी का धेले प्रशारन लाइन निर्माडा धी इंचन आठ बर्श अगी 2009 से सरकित किलोमीटर रहको प्रशारन लाइन अहिले बढ़े रच शहजार पाँच से सरकित किलोमीटर पुगे पसा बठोवन बाच पस्चिम अत्तरिया सम्म चार से केवी प्रशारन लाइन रदेश का प्रमुप लोड सेंटर हरु भायर जाने साउथ करीडोर प्रशारन लाइन का लागी बिविन्न दाथ्री निकाय हरु बाच लगानी सुनेश्चित करी निर्मार प्रक्रिया अगाडी बढ़ाईये गोशार देश्चा प्रमुप शहर हरु लाइ 11 वचा क्लोस्टर मा विभाजन गरी सं 2015 सम्म को माग लाई आपूर्ती गर्नसक्रिक प्रशारन रवितरन सम्रशना को गुरु यूजना दयार गरी क्रमिक रूप मा कारिया नोयन मा लगिये गशार भारत संग को विद्धुत व्यापार का लागी धलके वर भुजप्फर पूर्चार से केवी पहिलो अंतर देशियर प्रशारन आइंत बनेकु थियो तरह धलके वर मा दुईसे बीस केवी साब स्टेशन अलपत रथियो गता आठ बर्श भित्र दुईसे बीस केवी साब स्टेशन निर्माड संपन्न मात्र गरिये ना चार से केवी का धलके वर एटोडा दर इनर्वा साब स्टेशन पनी एही भीजमा निर्माड संपन्न गरी संचालन गरिये गाशन नया खिम्ती बार विशे र लपसी फेदीमा चार से केवी का स्टेशन निर्माड भी इन्छन तो इसे वीश केवी का धिटोडा धलके वर इनर्वा क्रिसुली ख्रीवी होग चिलीमे होग माता तिर्ध नया कुस्मा नया भुट्वल भरतपुर तुमलिंग टार वसंतपुर तातोपानी दाना नया खिम्ती मार्की चोप उदिपूर साब स्टेशन निर्माड संपन्न गासन एक से बतिस केवी का धेरे सबस्टेशन निर्माड गरिये गासन आज बर्च अगी 2002 से एमभीये रहेको सबस्टेशन छमता बढ़ेर तेरह हजार एमभीये पुगे गशा भारत संग को विद्रुत व्यापार का लागी करीब 2005 से मेगावार्ट विद्रुत प्रवाह क करन सकने नया भुठुवल गुरकफूर 4 से केवी 200 अंतरदेशिय प्रशारन लाइन निर्माणा धी इन्छा नेपाल भारत भीजको विद्रुत आयाप निर्याप का लागी आथ परस अगी करीब 350 मेगावार्ट विद्रुत प्रवाह करन सकने प्रशारन लाइन छमता रहे इनर्वा पूर्णिया र लमकी बरेली 4 से केवी प्रशारन लाइन कार्या नोयनका चरण माशन साथे नेपाल भारत भीज थप प्रशारन लाइन निर्माण को संभाव्यता अध्यन भई राहे गुशा नेपाव भारत्र बंगलादेश वीज को विद्धूत व्यापार लाइन थप सहस बनावन इनर्वा पाठ पनार मणी सम्मा सार्शे केवी प्रशारन लाइन निर्माण प्रक्रिया अगाडी बढ़ाईये गुशा एसरी संथ 2035 सम्मा मां 20,000 मेगावार्ट विद्धूत निर्याफ गर्न सकने प्रशारन लाइन संजाल विस्तार मुने सुनेश्चीत गरिये कुशा चीमेकी देश चीन संगको विद्धूत व्यापार का लागी पनी चीली में केरूं प्रशारन लाइन निर्माण अगाडी बढ़ाईये कुशा आज बरस अगी सम्मा वित्धूत वितरण तर्फका वितरण सॉब्स्ट्रेशन हरूं 80 वटा रहेको मा अहिले बढ़ेरा 1966 वटा पुगे कुशा सॉब्स्ट्रेशन शमता 640 MVA मात्र रहेको मा अहिले 2005 से MVA पुगे कुशा इसे गरी वितरण लाइं तर्फका आज वर्स अगी 1,21,000 सर्कीट किलोमीटर रहेको मा अहिले बढ़ेरा 2,8,000 सर्कीट किलोमीटर पुगे कुशा सड़क लगाए बेभिन्ना निकाय हर्कुर सहमती र सपन्वय मा समस्या हुदा कापपांड उपत्यका पोखरा र भरत्पूर महानगरपालिका का मुख्य सड़कर मा भमिगत तार बिच्छावने कारिय मा केही धिलाई भयता पनी केही समय मा समपन्ण गर्ने गरी काम निरंतर अगाडी बढ़े को सा विद्धूत उत्पादन मा जती चुनावती थियो चुहावट नियंत्रण मा त्योफंदा ठूलू चुनावती थियो किनकी मोजीर स्रम लगानी बाठ उत्पादन तथा प्रशारन भयको विद्धूत चुहावट होदा प्रतक्ष्य अरोभव रकमको छ्यती भईर हैको थियो प्राविधिक तथा गई प्राविधिक चुहावट नियंत्रण गर्न संचालन गरिये का अभियान बाठ वितरन तर्फकु विद्धूत चुहावट उल्लेख्य रूपमा गटी यो अनुपाद छिमेकी देश रूभंदा कौम भयको शा आज बर्ष अगी सम्मा प्रणाली बाठ 25 दस्मलब 78 प्रतिशत विद्धूत चुहावट भईर हैको थियो चुहावट नियंच्रण का लागी चालिये का कदम लाई थप बेवस्तेत्र प्रभापकारी बनायर गता आर्थिक वर्षमा प्रणाली कुछ चुहावट करीब 12 दस्मलब 73 प्रतिशत मा जारिये गोशा सुहावट नियंच्रण बाच मात्रप प्राधि करणले एस अवधिमा प्रतिवर्ष करीब 12 अर्व रुपईया थप आमधानी करेगोशा बेविन्न कारणले जेन वनेगा 70 मेगावाट को माथिल्लो 303 ए 30 मेगावाट को चमेलिया र 14 मेगावाट को कुलेखानी तेसरो जलविद्ध आयोजनाहर को निर्माड एही अवधिमा संपन्न करिये गोशा प्राधिकरण को अगुआई मा सोदेशी लगानी मा निर्माड भयको माथिल्लो तामाकोशी को निर्माड संपन्न करिये गोशा विक्रम सम्मद 1968 जेट नौ गते बाट संचालन मा आयको फरपेंग जलविद्धू केंद्राले नेपाल को पहीलो माठ होई न एसिया कई दोसरो जलविद्धू आयोजना को रूप मा इतिहास बनायको थियो एसरी 500 किलोवाट जडिब छमता बाट सुरूभायको विद्धूत विकास को 113 वर्षे यात्रामा प्राधिकरण प्राधिकरण का सहाई कमपनी र नीजी छत्रका विद्धूत आयोजना हरू गरी कूल जडिब छमता 3177 मेगावाट पुगेको शा भने विगत आठ परसमा 2300 मेगावाट थप भायको शा जडिब छमतामा सबे भन्दा भडी करीब 95% अर्थाब 2991 मेगावाट योगदान जलविद्धूत कैशा थर्मल उर्जा पिर्पन्न मेगावाट सोर्य उर्जा 107 मेगावाट र बायुमास उर्जा 6 मेगावाट शा आठ परसमा वेभिन्न कारणले ठप रहेको नेजी छत्रका विद्धूत आयुजना हरुसंगको विद्धूत हरित विक्री समझोता पीपी एलाई खुला गरी जलासय युकतर पीकिंग रॉन ओफ रिवर रॉन ओफ दी रिवर र सोर्य उर्जा का लागी छुट्टा छुट्टे तर तोय गरिये गशा यस बाठत नेपाल को जनविद्धूत मा सोदेशी तथा विदेशी लगानी करता को आकर्शन बढ़े गशा आठ वर्ष अगी 2008 से मेगावाट को मात्र विद्धूत खरीद सम्झोता गरियेको मा नीजी चत्रका आयोजना हरूलाई प्रोच्चाहान गर्न लीएका नितिका कारण अहिले 10,300 मेगावाट भंदा बढ़ीको विद्धूत खरीद सम्झोता वायकोशा अबको 5 वर्ष भित्रई अर्थार सन 2029 मा नेपाल को जडित शमता जण्डई 10,000 मेगावाट भंदे प्रच्चे परच्चार उपरूप्त लक्षय पुरागर्न करीब 7,000 मेगावाट का आयोजना हरू निर्माण का बिभिन्न चरण माशन थब करीब 10,000 मेगावाट का आयोजना हरू विद्धूत खरीच सम्झोता को प्रक्रिया माशन सौर्य विद्धूत उत्पादन लाई प्राथमिक्ता मा राकी प्राधिकरन ले थब 800 मेगावाट सौर्य विद्धूत को पीपीए करन बोल पत्र आववान गरेकोशा आमधानी बढवदे लगेको प्राधिकरन ले प्रशारन लाईन मात्र होई न? विद्धूत उत्पादन मा पनी लगानी बढ़ाएकोशा प्राधिकरण को सहाय कंपणी मार्पत 140 मेगावाट को तनहु जलासय युक्तत 40 मेगावाट को राहु घाट रो 27 मेगावाट को माधिलोग 30 प्रिवी रोन्वालिंग 20 मेगावाट का आयोजना हरू निर्माना धीन छन प्राधिकरण को सहाय कंपणी चीली मेगावाट को अगुआई मा निर्माना धीन 270 मेगावाट का आयोजना हरू संचालन को अंतीन चरण मासन चीली मेगावाट का थप जलाविद्धू आयोजना हरू अगाडी बढ़ाय को छा 42 मेगावाट को माधिल्लो मोदी ए, 18.2 मेगावाट को माधिल्लो मोदी, 2-10 मेगावाट को चाइनपूर सेती, 9-10 मेगावाट को तामा कोसी पाचों को निर्माड शुरू भाय को छा 133 मेगावाट को माधिल्लो अरूण र 670 मेगावाट को दूदकोसी जलाशाई युक्त जलविद्धूत आयोजना हरू वित्य वेवस्थापन करी निर्माड भा जाने अवस्थामा पुगे कासन 163 मेगावाट को सुनकोसी 3 जलाशाई युक्त जलविद्धूत आयोजनालाई भने नेपाल र बंगलादेश का सरकारी निकाय को लगानी मा निर्माड गरने गरी अगाडी बढ़ाई येगोशा तेस्ताई धक्षिन इशियाली जेत्रकई नमुना परियोजना का रूपमा अगाडी बढ़ाउन सकीने 10800 मेगावाट को करनाली चिशापानी बहु देशिय जलाशाई युक्त आयोजनाको विस्त्वित अध्यन प्रक्रिया सुरू करिये गोशा दैने माग र आपुर्ती बीच को उतार चड़ावलाई विवस्तापन गरी प्रणाली लाई भरपर्दो र गुडस्तरिय बनावन देश्का बिविन्न ठाउमा करीम 42,000 मेगावाट का पंप स्टोरेज जलविद्दू आयोजनाहरको पहीचान गरी केही उत्विष्ट्र आ प्राधिकरण को सिवा अजब प्रभावकारी बनावन प्रणाली लाई शोचाली बनावन तथा भरपर्दो र गुडस्तरिय बिन्दूत आपुर्ती शुनिश्चीत गर्न सस्थागत डिजिटलाईजेशन गर्ने कारियलाई उच्च प्राथमिकतामा राखिये को शार प्राधिकरण ले गरेगा आर्थिक उपलब्धी नेपाल सरकार रा हम्राव विकास सहयोगी नियोग हरुपोर निरंतर को सहयोग रा सथभावले मात्र संभव भाइबुचा पिशोग बैंक एशियाली विकास बैंक ADV जापान अंतराश्ट्रेय सहयोग नियोग जाइकार यूरोपेली यूनियन यूरोपेली लगानी बैंक AIV Asian Infrastructure Investment Bank AIIV, KFW, नर्विजियन सहयोग नियोग, साउधी पंड, कोपेग फंड, USA, एकजिम बैंक इंडिया, एकजिम बैंक खुरिया, एकजिम बैंक चाइना जस्ता सहयोगी नियोग हर को नेपाल को उर्जा छेत्रको विकास मा अत्यन्तो महत्त पूर्ण युगदान रहेको छा, भविश्यमा अज धूलो सहयोग को अपेक्षालिये का साउँ अरेक सफलता संगयी नया चुनलती सुरू हुन्छा, तेसेले पुज्यालो नेपाल को यात्रामा नया कुसे धुंगा पार गर दई, नेपाल विद्रुद प्राधिकरण को यात्रा अगी बढ़ी रहेको छा सरकार को घोशित योजनालाई, सर्वोपरी मानेर, कार्यानोय गर्णु, नेपाल विद्रुद प्राधिकरण जस्ता, सार्वोजनिक सस्थान को राष्टिय कक्रतप्य पनी हो प्राधीकरन ने प्राप्त गरेको उपलद्धी संस्थान विशेसको उन्नतिको मात्र विशे होईना राष्ट्रिय आथ्मविश्वास जागरन को उर्जापनि हो सर्वसाधारन लाई विश्वस्निय शेवा प्रदान गरना सार्मजनिक संस्थान को आमदानी बढ़ावन रह राष्पिय सम्रिद्धी को संकल्पमाः आपनोप संपोर्ण प्रतिपतता कार्यानुयन गरावन पाउंदाद नेपाल विद्रूत प्राधिकरण गोरव भसुज करदसा निपाल विद्धूत प्राधिकरण उजालो निपाल को संबाहर